दोस्तों कि आप किसी लड़की को पटाना चाहते हैं किसी लड़की से अपना वन चाहा कार्या करवाना चाहते हैं किसी लड़की को दिल दे बैठे हैं लेकिन वह लड़की आपकी फिलिंग्स को समझ नहीं पा रही है दोस्तों लाग प्रयास कर चुके हैं उस लड़की को प क्योंकि जो हम आपको लड़की पटाने के टोटके इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं वह आपको कहीं और नहीं मिलेंगे दोस्तों अगर उसे पहले अगर आपने हमारी चैनल एस्ट्रोग्यान को तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लडकी को वश में करने के लड़की को पटाने के टोटके भी गुरुजी बताईए दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि मातर छोटे से जोतिशी युपाय आपको कैसे साहते कर सकते हैं किसी भी लड़की को काबू में करने में उसे आकरशित करने में उसे वशी भूत करने में दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि कोई लड़की जिसको आप पसंद करते हैं अपना दिल दे बैठे हैं और चाहते हैं कि वहाँ आपकी गर्ल्प्रेंट बन जाए आपको ब बहाव देने लगेगी आपकी फीलिंग्स को समझेगी और बेंते हाँ आपको प्यार करने लगेगी आपको उपाय करने के लिए क्या करना है जिस भी लड़की को आप पसंद करते हैं मन पसंद लड़की मन चाहि लड़की का वशी करन करने के लिए आपको अनार के पेड़ के लकड़ी पूर फालगुनी के नक्षक्तर में तोड़ कर उसके बाद उसको धूब दिगानी है उसके बाद दाहिनी भुजा में बांध लेना है इस उपाय को करने से जिसमें लड़की के तरफ आप मोहित हो रहे हैं वह लड़की भी आपकी तरफ खीचे चली आएगी और अमूक शब्द पर उस लड़की का नाम आपको लेना है जिसको आपको वशिकरन करना है वशिभूत करना है दोस्तों इक इस दिन तक आपको ऐसा उच्चारन करना है इस मंत्र का जिसकी वज़ा से वह लड़की की आकरशन शक्ति की तरफ बढ़नी शुरू हो जाएगी वह है कल सहदर लिये वन्या धनुन उतकश्टिष्ट कुरू कुरू स्वाहा यह मंत्र है दोस्तों लड़की वशिकरण मंत्र भी कहा जाता है इसे और कामदेवे मंत्र भी कहा जाता है आपको तीन कालमीस मंत्र का जाप करना है मनुकामना की पूर्ति के लिए अपने भगवान से आपको बोलना है कि वहाँ लड़की वश में हो जाएगी और आपसे प्यार करने में मजबूर हो जाएगी दोस्तों यह है टोटका कोई बेगर कर लेता है तो लड़की पर अपना तुरंत नियंतरन हासल कर सकता है किसी अन्य प्रकार किसमस्य से जूज रहे है तो आज ही लिकन को जरूर दबाईएगा दोस्तों अगर आप समस्या से जूज रहे हैं कोई भी समस्या है आपकी उसको आप कमेंट बॉक्स में लिखकर हमसे सांजा कीजिएगा ताकि नेक्स्ट वीडियो जो हो आपकी समस्या के निवारन है तो हम आपके समक्ष हाजिर हूं